वहीं फरीदाबाद में जिला प्रशासन ने सेक्टर 12 के हुड्डा कन्वेंशन सेंटर में रोजगार मेला लगाया, लेकिन युवाओं के मुताबिक ये रोजगार मेला सफेद हाथी साबित हो रहा है। लोगों ने कहा कि विभाग में पंजीकरण सिर्फ खानापूर्ति के लिए किया जाता है। कई ऐसे प्रतिभागी सामने आए जिन्होंने 9 से 10 साल पहले पंजीकरण कराया था, लेकिन आज तक उन्हें रोजगार नहीं मिला। उधर विभाग की माने तो इस रोजगार मेले के लिए कुल 1015 युवाओं ने पंजीकरण कराया था, जिसमें से 15 युवाओं को ज्वाइनिंग लेटर केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर ने दिए। 412 युवाओं को शॉर्टलिस्ट किया गया है। मेले में गांव रिवाजपुर से आई रेणु ने बताया कि उन्होंने 9 साल पहले रोजगार कार्यालय में अपना पंजीकरण कराया था। वो ग्रेजुएट हैं, डिप्लोमा होल्डर हैं। 3 साल पहले उन्होंने महिला एवं बाल विकास विभाग में सुपरवाइजर पद के लिए आवेदन भी कर रखा है, लेकिन आज तक ना तो परीक्षा हुई और ना ही नौकरी मिली। पूजा ने बताया कि उन्हें रोजगार भत्ता तक नहीं मिला। अधिकारियों से जब पूछा जाता है तो वो सर्वर डाउन होने की बात कहकर पल्ला झाड़ लेते हैं।
पहले से ही सिलेक्ट कर रखे थे 35 बंदे, 5 लेडीज, 2 हैंडीकैप, और लोगों को तो पागल बनाने के लिए यहाँ पे बुलाया, तालियां बजवाने के लिए कृष्ण पाल जी आए थे।
जी। आपने किस चीज़ में अप्लाई किया था और आप हो कहाँ से?
सक्षम के लिए अप्लाई किया था, अभी तक तो कुछ हुआ।
कितना टाइम हो गया?
4 साल हो गए।
4 साल। 4 साल से लगातार अप्लाई करते आ रहे हैं।
कुछ भी नहीं होता, ना बेरोजगार भत्ता मिलता है ना कुछ।
वहीं बहादुरगढ़ में सड़कों की हालत बदहाल हो चुकी है। शहर के अंदर और बाहर से गुजरने वाली तमाम सड़कें पूरी तरीके से टूट चुकी हैं, जिसकी वजह से रोजाना हादसों का डर बना रहता है। लेकिन प्रशासनिक अधिकारी अपनी आंखें मूंदे बैठे हैं। शहर की लगभग सभी सड़कों में गहरे गड्ढे हैं। Bahadurgarh Jhajjar road, sector 7 road और सब्जी मंडी के साथ वाली सड़क पूरी तरीके से टूट चुकी है। इतना ही नहीं, बाईपास की सर्विस लेन तो बरसात की वजह से पूरी तरीके से बह गई है, जिसकी वजह से वाहन चालकों को यू टर्न लेकर वापस जाना पड़ रहा है। लेकिन इसकी सड़कों की मेंटेनेंस के लिए किसी तरीके का कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है।
बहुत बुरा हाल है जी सड़कों का, सड़कें तो है ही नहीं, गड्ढों में सड़कें हैं इस टाइम तो, चाहे वो शहर हो, चाहे वो बाईपास हो, चाहे हमारा कोई भी रोड हो बहादुरगढ़ का। बाईपास पर चढ़ने के लिए कोई फ्लाईओवर, ये फ्लाईओवर के साथ जो सड़क होती है, कोई भी साबुत नहीं है। गाड़ियां यहाँ से वापसी अभी रिटर्न होके गई हैं। मैं खुद आया था वहाँ, रोहतक जाना था मेरे को और मैं यहाँ से रिटर्न हो रहा हूँ।
समाधान के लिए मैं आपकी जानकारी के लिए बताऊं, मैंने कल ही इसका चार्ज लिया है और आज ही इनकी संबंधित विभागों की सभी की, चाहे वो नेशनल हाईवे हो, मार्केटिंग बोर्ड हो, पीडब्ल्यूडी हो, म्यूनिसिपल काउंसिल हो, इन सब की आज शाम को ही मीटिंग बुलाई गई है। अब तक जो मौसम था वो भी अब बरसात का सीज़न था, तो उसके अंदर जो प्रॉपर मेंटेनेंस या रिपेयर वाला सीन है वो इस मौसम में इतना संभव नहीं होता। टेम्परेरी अरेंजमेंट तो किए जा सकते हैं इस दौरान।
वहीं सोनीपत में विजिलेंस की टीम ने बड़ी कार्रवाई की है। बताया जा रहा है कि खरखौदा के बीडीपीओ कार्यालय में तैनात पटवारी को करीब 15,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया गया है। जानकारी के मुताबिक पटवारी प्रॉपर्टी आईडी बनाने के नाम पर रिश्वत मांग रहा था, जिसकी शिकायत गढ़ी सिसाना निवासी रोहित ने विजिलेंस सोनीपत को दी, जिसके बाद विजिलेंस की टीम डीएसपी जयपाल सिंह की अगुवाई में मौके पर पहुंची। इस दौरान पटवारी के पास से 15,000 रुपए बरामद किए गए। वहीं डीएसपी जयपाल सिंह ने कहा कि शिकायत के आधार पर प्रॉपर्टी आईडी बनाने के नाम पर पटवारी रिश्वत मांग रहा था। उसी दौरान पटवारी को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया।
खरखौदा ब्लॉक के पवन कुमार पटवारी को 15,000 रुपये में रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया।
किसकी शिकायत थी और
ये रोहित कुमार गढ़ी सिसानावासी से प्रॉपर्टी कार्ड बनाने की एवज में इसने ये मांग की थी, जिस पर हमने आज 15,000 रुपये लेने पर उस पर रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया।
कहाँ से गिरफ्तार किया जी?
आज ये इसके कार्यालय से किया, जैसा कि आप देख रहे हैं इस कार्यालय में हमने इसको रंगे हाथों पकड़ा है और अब इसकी आगामी कार्रवाई की जाती है।
वहीं प्रदेश सरकार के आदेश पर 1 अक्टूबर से हरियाणा भर की मंडियों में धान की सरकारी खरीद शुरू हो रही है और वहीं सोनीपत की अनाज मंडी में 1509 किस्म लगातार पहुंच रही है। अनाज मंडी में मंडी प्रशासन ने किसानों को कोई परेशानी ना हो इसके लिए तमाम प्रकार के इंतजाम किए हैं। वहीं पीने के पानी की व्यवस्था से लेकर शौचालय तक की व्यवस्था को दुरुस्त किया गया है। वहीं मंडी में एंट्री और एग्जिट रास्ते पर सीसीटीवी भी लगाए गए हैं। आपको बता दें कि मंडी में पीआर किस्म की सरकारी खरीद का फायदा वही किसान उठा पाएंगे जिन्होंने मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करवाया था। वहीं मंडी सचिव जितेंद्र ने बताया कि किसानों को इस बार पिछले साल की तुलना में 1509 का भाव 800 से 1000 रुपए ज्यादा मिल रहे हैं, जिससे किसानों को अच्छा फायदा होगा।
1 अक्टूबर से पूरे प्रदेश में धान के फसल की खरीद की शुरुआत होनी है। सरकार ने 1 अक्टूबर से धान की खरीद शुरू करने के निर्देश दिए हैं। इसी को लेकर मंडियों में तमाम व्यवस्थाएं दुरुस्त की जा रही हैं। किसानों को कोई परेशानी ना हो, इसके लिए पीने के पानी से लेकर शौचालय तक की व्यवस्था को दुरुस्त किया जा रहा है। वहीं मंडी सचिव का कहना है कि 1509 जो धान है उसके लिए इस बार किसानों को 800 रुपए से लेकर 1000 रुपए तक प्रति क्विंटल पर ज्यादा मिल रहे हैं, जिससे किसानों को काफी फायदा होगा। वहीं सोनीपत नगर निगम के सामने शहरी सफाई कर्मचारी लगातार दूसरे दिन भी प्रोटेस्ट करते रहे। कर्मचारियों का कहना है कि सरकार ने साल 2018 में कर्मचारियों को नगर निगम पेरोल पर लेने को लेकर एक पत्र जारी किया था, जिसके तहत सभी सफाई कर्मचारियों को पेरोल पर किया जाना था, लेकिन प्रशासन ने अभी तक कर्मचारियों को पेरोल पर नहीं लिया है, जिससे लेकर कर्मचारी 2 दिन से लगातार हड़ताल पर बैठे हैं। सफाई कर्मचारियों ने ऐलान किया कि वे शहर के किसी भी चौक चौराहे या गली मोहल्ले में सफाई नहीं करेंगे, चाहे इसके लिए कूड़े के ढेर भी क्यों ना लग जाए, और शहर में कूड़े के ढेर की जिम्मेदारी शासन और प्रशासन की होगी।
रणनीति ये है कि 4 साल पहले सरकार ने लेटर जारी किया था हमारे को पेरोल पे लेने का, और वो अब तक भी नहीं लिया गया है। और हम सुबह उठ के अपने बच्चों को तैयार भी नहीं कर पाते, वो वैसे ही चले जाते हैं। ना स्कूल में फीस जा रही है ना कुछ जा रही है सर, ना हमारी सैलरी टाइम पे आते हैं। हमें बहुत परेशान किया जा रहा है और जब तक ये सरकार हमारी मांगे पूरी नहीं करेंगी ना, तब तक हम सफाई नहीं करेंगे, कहीं भी सफाई नहीं होने देंगे।
हमारी मांग है कि सरकार ने 2018 में पेरोल पे लेने के लिए ठेका कर्मचारियों को चिट्ठी जारी की थी और हम सरकार से मांग करते हैं कि जल्द से जल्द हमारी मांगों की समस्या का हल किया जाए और हमें पेरोल पर लिया जाए। नगर निगम कार्यालय में सोनीपत में हमारा धरना चला हुआ है। हम ना तो शहरों में काम होने देंगे और ना किसी करने देंगे जब तक हमारी मांग पूरी नहीं हो जाती।
जो 2018 में पेरोल की चिट्ठी जारी हुई थी, हमें उसके अनुसार पेरोल पे लिया जाए और जो हमारे अधिकार है वो हमें दिए जाए और आगे जो काम नहीं हो रहा है उस चीज़ की सरकार जिम्मेवार होगी और हमें समय पर तनख्वाह भी नहीं दी जाती। कर्मचारियों के साथ, हमारे भाइयों के साथ बहुत अन्याय किया जा रहा है, ये बिल्कुल भी सहन नहीं होगा और हम इसका कड़ा विरोध करते हैं।
वहीं सोनीपत के श्यामनगर में नगर निगम की लापरवाही की वजह से लोगों के घरों में गंदे पानी की सप्लाई हो रही है। श्यामनगर के स्थानीय निवासियों का कहना है कि वो इस मामले में कई बार नगर निगम के अधिकारियों को अवगत करा चुके हैं, लेकिन इसके बाद भी गंदे पानी की सप्लाई जारी है। लोगों का कहना है कि नगर निगम को इस मामले में जल्द से जल्द कार्रवाई करते हुए साफ पानी की सप्लाई करवानी चाहिए।
विवेकानंद स्कूल वाली गली के साथ मटस है और जो ना 1-1.5-2 महीने से जो ना पानी बहुत खराब आ रहा है। पानी not likely to be drink, पानी पीने काबिल भी नहीं है। हमारे को बीमार कर देंगे, हमारे बच्चे तड़प जाएंगे, हमारे बच्चे हॉस्पिटलों में जाएंगे, उल्टा काम करेंगे। हमने कई बार जो ना रिक्वेस्ट कर ली, मगर जो ना कोई इसको साफ करने के लिए राजी नहीं है, इसको ठीक करने के लिए राजी नहीं है। आज भी कोशिश कर रहे थे मगर आज भी उन्होंने कुछ कार्रवाई नहीं करी।
बहुत दिक्कत हो रही है, रोडों तो पानी लाना है और नहाना है, और बूढ़े आदमी क्या कर सकेंगे? हमारे पानी रहे, अब हम मर जाएंगे।
एक मिनट को
बूढ़े हो गए और पानी रहे, कितना पानी लाना है।
सर बहुत गंदा पानी आ रहा है, हाथ भी धोने लायक नहीं है और बच्चों की बीमारी का खतरा है। और हम कई बार कंप्लेंट दे चुके हैं, कई बार कंप्लेंट दे चुके हैं, हमारी प्रशासन वाला कोई नहीं सुनवाई कर रहा। और महकमे में 3-4 बार बोल दिया है कि नरेंद्र प्रधान उसको भी आगे बोल दिया है, वो आता है देख के चला जाता है, वो कहता है ठीक करवाएं, कोई नहीं ठीक करवाता। ये हरिजनों का मोहल्ला है ये, अगर अदर कास्ट का किसी का होता तो 2 मिनट में ठीक हो जाता।
वहीं झज्जर जिला उपायुक्त कैप्टन शक्ति सिंह और पुलिस अधीक्षक वसीम अकरम ने बादली नगर पालिका के लिए 1 अक्टूबर को हो रहे जनमत संग्रह की तैयारियों को लेकर अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए। खंड कार्यालय बादली में पोलिंग पार्टियों को संबोधित करते हुए डीसी कैप्टन शक्ति सिंह ने कहा कि सभी अधिकारी और कर्मचारी पूरी निष्पक्षता और पारदर्शिता के साथ नियमानुसार कार्य करें। इस कार्य में किसी भी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इसके बाद डीसी और एसपी ने नगर पालिका तोड़ने की मांग को लेकर चल रहे धरना स्थल पर पहुंचे और लोगों की बात सुनी और उनको जनमत संग्रह में शामिल होने का आह्वान किया।
जैसा कि जो पंचायत की बात हुई है वो ईवीएम पे थोड़ा सा उनको शंका थी, वो चाह रहे थे कि जी हमारा जो जनमत संग्रह है वो बैलेट से करा दिया जाए, क्योंकि जनमत संग्रह है वो कागज से भी हो सकता है, तो उसके लिए निर्णय हो गया और वो उन्होंने अपना धरना वहाँ से आमरण अनशन खत्म कर दिया है। तो उसी सिलसिले में एक इनका एडमिट था, इनका साथी जो था उसको आज अनशन खुलवा के।
हरियाणा की मनोहर सरकार इन दिनों पूरे प्रदेश में गैंगस्टर और नशे का कारोबार करने वाले आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। इस दौरान पुलिस और जिला प्रशासन ने करीब एक दर्जन अवैध तरीके से की गई कमाई से बनाए गए मकान को ध्वस्त किया। इसी कड़ी में पहली तस्वीर पानीपत से है, जहां सुखदेव नगर में मोबाइल मार्केट में गैंगस्टर सुरेंद्र काला की अवैध संपत्ति पर प्रशासन ने बुलडोजर चलाया। तो वहीं दूसरी तस्वीर लोहारू से है, जहां 28 सितंबर को पुलिस और जिला प्रशासन ने लॉरेंस बिश्नोई गैंग के गुर्गे मिंटू उर्फ बिंटू मोडासिया के अवैध निर्माण पर बुलडोजर चलाया था। और इसी कड़ी में तीसरी तस्वीर झज्जर से है, जहां 29 सितंबर को जिला प्रशासन ने मोस्ट वांटेड अपराधी मैनपाल की जमीन की नीलामी की। जिसके बाद चौथी तस्वीर पानीपत से है, जहां 24 सितंबर को प्रशासन ने 15,000 के इनामी गैंगस्टर मनोज बावा के अवैध रूप से बनाए गए फैक्ट्री और गोदाम पर भी कार्रवाई की। तो वहीं पांचवी तस्वीर गुरुग्राम से है, जहां 23 सितंबर को पुलिस प्रशासन ने गैंगस्टर सूबे गुर्जर की कोठी पर पीला पंजा चलाया था। और आखिरी तस्वीर फरीदाबाद से है, जहां 14 सितंबर को गैंगस्टर मनोज मांगरिया के गुर्गे जावेद की अवैध रूप से जमीन पर कब्जा करके बनाई गई दुकानों और मकानों और गोदाम पर कार्रवाई की गई थी। 6 तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें प्रशासन की ओर से माफिया पर कार्रवाई की गई है, गैंगस्टरों पर कार्रवाई की गई है और उनकी संपत्तियों, अवैध संपत्तियों को ध्वस्त किया गया है। वहीं भिवानी में नगर परिषद और पुलिस की संयुक्त टीम ने अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया। इस अभियान के दौरान सीमित एरिया से बाहर खड़े वाहन और सामान को जब्त कर लिया। इसके अलावा एक ज्वेलर्स की दुकान के आगे लगी टाइल्स को भी बुलडोजर से हटा दिया। आपको बता दें कि अतिक्रमण हटाओ अभियान घंटाघर चौक से लेकर सराय चौपटा सिटी थाना होते हुए जैन चौक तक चलाया गया। इस दौरान दुकानदारों से नगर परिषद और पुलिस की संयुक्त टीम ने अपील की। साथ ही उन्होंने कहा कि दुकानदार अपनी सीमित एरिया तक ही सामान रखे ताकि त्योहार में भीड़ भाड़ ना हो पाए।
हम समय समय पर चलाते रहे हैं। त्योहारों के मद्देनजर स्पेशल इंस्ट्रक्शंस होती है हमारे पास कि किसी भी तरह का जाम की स्थिति पैदा ना हो, आम पब्लिक को परेशानी ना हो, तो उसी के मद्देनजर हमने आज फिर अभियान चलाया, क्योंकि अभी दिवाली में है 15-20 दिन, तो उससे हम अगर पहले ही ऐसा कुछ कर लेंगे तो आने वाले समय में लोगों को दिक्कत नहीं होगी। क्या मैं दुकानदार भाइयों से ये अपील करूंगा कि अपना सामान दुकान तक ही सीमित रखें, किसी प्रकार का फुटपाथ को अतिक्रमित ना।
खबर लोहारू से है, जहां थाना परिसर में नशा मुक्ति और साइबर अपराध नियंत्रण जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि एडीजीपी ममता सिंह शामिल हुई। उन्होंने बच्चों और युवाओं से आह्वान किया कि वे राष्ट्र का गौरवशाली व्यक्ति बनने के लिए अपने लक्ष्यों को चुने और नशे से दूर रहकर अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए मेहनत करें। उन्होंने कहा कि आज के कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य आम जन और पुलिस के बीच भय को समाप्त करना है। पुलिस और आमजन के बीच अच्छे संबंध हो गए तभी अपराधों पर काबू पाया जा सकेगा। पुलिस की प्राथमिकता इलाके में शांति बनाए रखने की है और आम जनता में सुरक्षा की भावना पैदा करना है। नशा बेचने और उनका संरक्षण करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, आज जो हमने यहाँ लोहारू में जो जनसंपर्क का एक प्रयास किया है, सीधी सी बात है, उद्देश्य एक है, पब्लिक का विश्वास अपने साथ रखना, पब्लिक के सहयोग की अपेक्षा करना, क्योंकि पुलिस तब तक कामयाब नहीं हो सकती जब तक उसको पब्लिक का, एक आम जन का सहयोग नहीं हो।
वहीं करनाल जिले की अनाज मंडियों में धान खरीद का सीजन शुरू हो चुका है। 1 अक्टूबर से पीआर धान की सरकारी खरीद शुरू हो रही है। खरीद को लेकर मंडियों में सभी तैयारियां पूरी होने के दावे किए गए हैं। मार्केट कमेटी ने मंडी में किसानों और मजदूरों के लिए पीने के पानी और शौचालय की व्यवस्था की है। करनाल मंडी के सचिव चंद्र प्रकाश ने बताया कि मंडी के 5 गेट हैं, जिनमें से फिलहाल 2 गेट एंट्री और एग्जिट के लिए खोले गए हैं। आवक बढ़ने के साथ ही अन्य गेट भी खोल दिए जाएंगे। आढ़तियों को निर्देश दिए गए हैं कि मौसम की स्थिति को देखते हुए लकड़ियों की क्रेट और तिरपाल के प्रबंध कर लिए गए हैं, ताकि बरसात होने की स्थिति होने पर किसानों की फसल खराब ना हो।
करनाल अनाज मंडी के अंदर पिछले 3 महीने से धान की आवक जारी है। अभी तक हमारी मंडी में 1509 की अराइवल चल रही है, जो अब तक का एक हमारा एक रिकॉर्ड है। लगभग हमें 7 लाख के आसपास 1509 की जो अराइवल मंडी में आ चुकी है और लगभग 5 करोड़ रुपए की मार्केट फीस मार्केट कमेटी को प्राप्त हो चुकी है। अब जो सरकारी धान का खरीद का सीजन हमारा खरीद वो 1 अक्टूबर से शुरू होने जा रहा है। मार्केट कमेटी द्वारा उसके लिए पूरे अरेंजमेंट कर लिए गए हैं।
वहीं चरखी दादरी में लंपी वायरस का प्रकोप तेजी से फैल रहा है। जहां लंपी वायरस से गौवंश की मौत हो रही है, वहीं इस दौरान गौसेवकों ने लंपी वायरस को लेकर प्रशासन के कदम न उठाने पर आरोप लगाया है। साथ ही प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की, जिसके बाद गौसेवक रिम्पी फोगाट ने बताया कि जिले में लंपी वायरस का प्रकोप बहुत तेजी से बढ़ रहा है, जिससे सैकड़ों गाय इस वायरस की चपेट में है। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रशासन को लंपी वायरस से निपटने के लिए ठोस कदम उठाने चाहिए और विशेष अभियान चलाकर पशुओं को वैक्सीन लगानी चाहिए। वहीं गौसेवकों ने लंपी वायरस को लेकर सीटीएम को ज्ञापन भी सौंपा।
2 दिन से धरना चल रहा है चरखी दादरी में, कोर्ट में, जितने भी लिम्पी से ग्रस्त जितने भी जो गोवंश है उनके लिए आज दिन प्रतिदिन गौ माताएं लिम्पी बीमारी से मर रही हैं। और आज भी हम यहाँ इसलिए इकट्ठे हुए हैं कि जो हमारे डॉक्टर साहब थे जसवंत जून जी, वो कह रहे थे कि लिम्पी तो है ही नहीं, मैंने तो कोई केस देखा ही नहीं लिम्पी का। लेकिन दादरी जिले में दिन प्रतिदिन गो वंश खत्म हो रहा है, मर रहा है लिम्पी डिजीज के कारण।
शुरुआत है हरियाणा में। हरियाणा में तो मतलब राजस्थान में तो पूरी फैल चुकी है, हरियाणा में तो शुरू हो रही है। और इसको इसलिए दिखाया जा रहा है कि कल परसों कोई मीटिंग थी, उसमें डॉक्टर ने कहा कि लैम्पी का कोई भी पशु नहीं है, इसलिए ये दिखा रहे हैं लैम्पी से मर भी रहे हैं। लैम्पी होना बड़ी बात नहीं है, लैम्पी से मरना बड़ी बात है। तो इसका मतलब इतनी फैली हुई है, यहाँ पास में सानी डालते हैं, ये यहाँ पर चारा खाता था और पानी पीता था, इन सब के अब लैम्पी होगी जितने भी पशु हैं। तो पशु विभाग से रिक्वेस्ट है, नगर परिषद से रिक्वेस्ट है, इन सबको एक जगह रोका जाए, इनका ट्रीटमेंट शुरू करवाया जाए।
चरखी दादरी में लंपी वायरस का प्रकोप लगातार फैल रहा है और वहीं पर कई गायों की इसकी वजह से मौत हो चुकी है, जिसको लेकर गौ सेवक नाराज हैं। गौ सेवकों का कहना है कि प्रशासन इस मामले में पूरी तरीके से कार्रवाई नहीं कर रहा है और प्रशासन अलर्ट नहीं नजर आ रहा है, जिसकी वजह से लगातार गायों और गोवंश की मौत हो रही है, जिसको लेकर गौ सेवकों ने प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और अपनी नाराजगी जताई। चरखी दादरी से यह खबर है जहां पर लंपी वायरस का मामला लगातार तेजी से फैल रहा है। लंपी वायरस के मामलों में लगातार बढ़ोतरी देखी जा रही है, जिसको लेकर गौसेवकों में खासी नाराजगी देखने को मिल रही है। गौसेवकों ने प्रशासन पर आरोप लगाया है कि प्रशासन मामले को लेकर सुस्त दिख रहा है, जिसकी वजह से गोवंश की लगातार जिले में मौत हो रही है। गौसेवकों ने इसको लेकर प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और अपनी नाराजगी जताई। चरखी दादरी की यह खबर है जहां पर लंपी वायरस के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं, जिससे गोवंशों के मौत का सिलसिला भी लगातार बढ़ता ही जा रहा है। लंपी वायरस के जो मामले हैं वो लगातार गोवंशों में फैलते जा रहे हैं, जिसकी वजह से गोवंशों की मौत भी हो रही है और इसको लेकर जो गौसेवक हैं वो खासे नाराज दिखाई दे रहे हैं। गौसेवकों ने प्रशासन पर आरोप लगाया कि प्रशासन इन मामलों में पूरी तरीके से समुचित कार्रवाई नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से गोवंश की लगातार मौत हो रही है। वहीं कोरबा में देर शाम 6:30 बजे के आसपास आरकेटीसी ग्रुप के ऑफिस में दो बदमाशों ने फायरिंग की वारदात को अंजाम दिया। फायरिंग की सूचना मिलते ही सीएसपी समेत पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे। हालांकि अज्ञात बदमाशों ने धमकी भरा पत्र मौके पर फेंक कर वो फरार हो गए। वहीं पहले भी गैंग झारखंड में भी इस तरीके की घटना को अंजाम दे चुके हैं।
कोरबा में बदमाशों ने आरकेटीसी ग्रुप के ऑफिस में फायरिंग की और इसके बाद बदमाश मौके पर एक धमकी भरा पत्र फेंककर फरार हो गए। बदमाशों ने वारदात को देर शाम करीब 6:30 बजे के आसपास अंजाम दिया। बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।